कि नमस्कार दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का सवागत है दोस्तों दोस्तों आज हम डिसक्स करेंगे कि ब्लोक्चेन पर बिटकोईन का करना दो का की सब्सक्राइब Annpped कभी करें यादि की ब्लोक्चेन के अग्वपर ब्लोक्चेन का अगांट करेड लाइव यह और उसमें कौन-कौन से security जो steps हैं वो measure करें हैं ठीक है क्योंकि blockchain का account हो काफी sophisticated है और उसके बाद काफी hackers अगर उनको आपका blockchain का account मालूम हो गया तो उसको hack करने की कोशिश करते हैं ठीक है तो आप उस hacking से कैसे बचें उससे पहले आपको क्या-क्या steps follow करने वह मैं बता रहा हूं जैसा कि आपने अकाउंट क्रेट कि आपको एक वेरिफाई इमेल करना होगा उसके बाद पांच मिनिट के अंदर यस दिस इज माई इमिल और उसके आप अंदर आपकी जो वालेट आईडिय वह आ जाएगी यह वालेट आईडिय और यस दिस इज म देख सकते हैं डैश बौड, bitcoign, ether, buy, bitcoin, exchange security center security, ょ McS coups are побед संधर पर जो राइड करका माक वह देख सकते हैं उसके नीचे सेटिंग क्लिवाट या आप देख यह सेटिंग Tina यह आप दे रखना है लोग इन करने के वक्त यह है आपको उसमें पूट अप करना पड़ेगा ठीक है और अपना जो पासवर्ड जो आपने क्रेट किया था अब उसके बाद हम क्या करेंगे नेक्स्ट जो स्टैप है जनरल के बाद प्रिफ्रेंस प्रिफ्रेंस के अंदर जैसा कि आप देख सकते हैं इमेल आपकी वेरिफाई हो चुकी है और यहां पर ग्रीन कलर का इसका जो कलर है वो चेंज हो चुका है राइट साइड में आपकी जो इमेल है वो ठीक है उसके बाद मोबाइल नंबर यहां पर इस जो उप्षन है प्रिफ्रेंस उप्षन है इसमें सिरफ वालेट आइडिया आपको मिलेगी और आपका मोबाइल नंबर आप यहां पर पूट अप कर सकते हैं और नीचे बिटकोई उनिट नोटिफिकेशन या मेल चाहिए वह लगए ठीक है तो इमेल एडर्स आपका वेरिफाय हो चुका है मोबाइल नंबर पर आप राइट साइड में आप देख रहे हैं चेंज उसके पर क्लिक कीजिए यहां पर अपना मोबाइल नंबर लिखिए फिर सेव कीजिए जैसे आप यहां पर सेव कर पर करके ध्यान पूरक सुनिए ठीक है वालट रिकावरी फ्रेजिस अगर आपका जो अकाउंट है आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो यह जो फ्रेजिज है वह आपको आपका अकाउंट रिकावर करने में काफी हल्प करेंगा उसके बाद पासवर्ड हिंट है यह जो भी असे स्टेप बाइस प्रेजिस पर क्लिक करना करें इस तरह से यह प्रेंट की प्रेंट वरडवर्ड आपको लिखनी है next आपको klik करेंगे तो 4 वर्ड मिलेंगे धी आपको लिखने फिर next फ्रोर व्र आपको लिखने है तो टल 12 मिलेंगे आपको 12 तो जितने आपने जो वर्ड है एक से लेकर 12 तक 4 फिर 4 फिर 4 ठीक है उन में से एक से 12 तक जो भी वर्ड है आपको verify करना है आप यहां पर आपको 12 लिखना है फिर 1st फिर 7th फिर 10th ठीक है वो 4 वर्ड 12 में से यह है आपसे पुछेगा verify कराने के लिए जैसे आप इन पर लिख दोगे 4 वर्ड तो आपका यह कर आपका अकाउंट लोक हो गया है है को गया है स्टोलन हो गया है तो बेकप रिकावरी फ्रेजिस का यूज यहां पर आएगा आपके जो अकाउंट उसको रिकावर करने के लिए ठीक है तो यह स्टैप आपको समझ में आ गया होगा उसके बाद हम next इसको मैं close कर रहा हूं उसके बाद आप उसमें पासवर्ड दुबारा एक हिंट डाल सकते हैं ताकि आपका पासवर्ड किसी को पता लग गया तो पासवर्ड हिंट अगर आपको पता है तो आप पासवर्ड हिंट से अपना पास जो अकाउंट वो लोगन कर सकते हैं और किसी को पता भी नहीं चले है उसके बाद login करेंगे तो second wallet password और वो मांगेगा वहां पर तो second password आप यहां पर set कर सकते हैं ठीक है primary password और secondary password जो भी आप accounts activity करेंगे उसमें आपका जो दूसरा password है वो use होगा तभी आपका account login होगा और activate होगा और activate होने के बाद जो transfer करोगे उस process में भी second password आपको चाहिए ठीक है तो second password यहां पर create कर सकते हैं अगर आप चाहें तो next two step verification यहां पर आप क्लिक करेंगे right side पर enable के उपर तो Google Authenticator आपको यहां पर चाहिए ठीक है फर्स्ट में second में आपको क्लिक करेंगो तो email का है तो आप email चूज कर सकते हैं Google Authenticator की बजाए ठीक है और उसके बाद है remember two step verification last में तो remember two step verification में क्या ही है जो step है उसके लिए आपको बाहर बाहर Google Authenticator का यूज़ करना पड़ेगा और उसके बाद आपको जो अकाउंट हो अथान टिकेट होने के बाद लोगिन हो पाएगा पूरी तरह से तो यह ज्यादा security steps है इसके उपर फर्स्ट आपको wallet password के लिए backup phrases पर क्लिक करना है है second wallet password को आपको टच नहीं करना है first आप कीजिए इसमें ठीक है फ्रेंट्स वालेट recovery phrases आपको note down करके रखने है one to twelve और फिर वह चार जो word है वह उस आपको आपर टाइप करने है verify करवाने के लिए backup phrases आपको note करके रखना है बहुत important step है ठीक है तो मैं आप उससे एक बार फिर डिसकस करता हूं सबसे पहले जन्यल पर क्लिक करेंगे तो आपको आप wallet ID मिलेगी second preference के जो option है उसके उपर आपको आपका जो mobile number है वो add कर सकते हैं इस option में जाकर करके और wallet recovery phrases आपको मिलेगा third option ठीक है फिर wallet password आपको चेंज करने की जुरूत है नहीं उसके बाद password हिंट यहां पर आप चेंज कर सकते हैं और second password तो यह जो दो step सब्सक्राइब कर सकते हैं second है two step verification verification enable इसमें आप क्लिक करेंगे तो आपको Google Authenticator का first option होगा second option होगा इसमें email का ठीक है तो second आप चूज कर सकते हैं two step verification में email का ठीक है और लास्ट वाल है remember two step verification तो इस तरह से आप अपने account को verify कर वा सकते हैं जो भी security steps हैं वह मिजर आप यहां पर कर सकते हैं उनको verify कीजिए note down कीजिए ताकि आपका जो blockchain का bitcoin का अकाउंट हो काफी secure हो कोई भी hackers hack ना कर सके और आपका password अगर चूरी हो गया हो तो भी आपका account safe रहे आपका यह आपका address है request के उपर आपको क्लिक करना है तो copy and share this address to anybody to whom you want to share your bitcoin address ठीक है इसमें है जो भी ट्रण्जक्शन है वो यहां पर आपका show off करेगा ठीक है all transaction sent received transfer ठीक है गवाश का अजयर नवाश में एसका हो गया हो थे टाइब काउ झाल झाल